दोस्तों, बॉलीवुड के सिंघम अजय देवगन और काजोल आज अपनी मैरिड लाइफ में काफी खुशहाल जिंदगी बिता रहे हैं। इन दोनों के रिश्ते और प्यारे से बॉन्ड को देखकर लगता है कि भगवान ने ऊपर ही डिसाइड कर लिया था कि इन दोनों को एक दूसरे के लिए बनाकर भेजना है। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं काजोल से शादी करने के पहले Ajay Devgan ने दो अभिनेत्रियों को धोखा दिया, जिसके बाद जाकर इन्होंने काजोल से शादी की। आज की इस वीडियो में हम आपको Ajay Devgan की उन्हीं दो गर्लफ्रेंड्स के बारे में बताने वाले हैं जो Ajay Devgan से प्यार में धोखा खा चुकी हैं। अगर आप भी इस इंटरेस्टिंग बात से रूबरू होना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहें और साथ ही बॉलीवुड के सिंघम के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आपको बता दें कि काजोल से शादी के पहले Ajay Devgan जिस अभिनेत्री के प्यार में पागल थे वो कोई और नहीं बल्कि बॉलीवुड की मस्त गर्ल रवीना टंडन थी। दोनों की जोड़ी फिल्म दिलवाले में नजर आई थी, जहां से दोनों का प्यार परवान चढ़ने लगा था और उसी बीच इन दोनों के प्यार ने मीडिया में खूब सुर्खियां बटोरी थी। कहा जा रहा था कि रवीना तो Ajay Devgan की इतनी दीवानी बन चुकी थी कि वो हर वक्त इनके साथ ही रहती थी। लेकिन Ajay Devgan का दिल धीरे-धीरे किसी और अभिनेत्री पर आने लगा और ये अदाकारा थी करिश्मा कपूर। करिश्मा कपूर और Ajay Devgan ने एक साथ फिल्म जिगर में काम किया था, जहां से इन दोनों के प्यार की खबरें सामने आने लगी थीं और जब रवीना को इस बारे में भनक लगी तो वो Ajay Devgan के साथ लड़ने और झगड़ने लगी, जिसके बाद दोनों का ब्रेकअप हुआ तो रवीना इस बात को बिल्कुल सहन नहीं कर पाई और सुसाइड भी करने चली गई थी। और बाद में इन्होंने अपने आप को संभालने की काफी कोशिश की, लेकिन वो इतना ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो गई थी कि उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान बोल डाला कि Ajay Devgan पूरी तरह से धोखेबाज हैं और करिश्मा के साथ बाई चांस इनका रिश्ता आगे बढ़ता भी है तो ये एक चीते को जन्म देंगे। जी हाँ, इसी तरह से कुछ मजाक बनाते हुए आई थी रवीना, जिसके बाद Ajay Devgan को काफी गुस्सा आया और उन्होंने इन्हें मीडिया में एक साइको कह दिया और कहा कि रवीना को एक डॉक्टर की जरूरत है। जिस दौरान इन दोनों की लड़ाई हो रही थी, उसी दौरान करिश्मा कपूर का भी अजय के साथ ब्रेकअप हो गया, जिसके बाद Ajay Devgan और काजोल का मिलन हुआ, जहां दोनों ने कई फिल्मों में साथ काम किया। पहले तो Ajay Devgan काजोल को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे क्योंकि काजोल काफी बड़बोले स्वभाव की थी, लेकिन बाद में धीरे-धीरे दोनों को एक दूसरे से प्यार हुआ और साल 1999 में दोनों ने शादी। तो दोस्तों, आपको अजय की जोड़ी कौन सी अभिनेत्री के साथ सबसे ज्यादा अच्छी लगती है? आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।